नमस्कार, कार्यक्रम झारखंड विकास की ओर में आपका स्वागत है। 20 साल का युवा झारखंड आज प्रगति की राह पर है। हम अपने कार्यक्रम के जरिए लगातार आप तक झारखंड के विकास के बारे में बताते और दिखाते आए हैं। आज के इस कार्यक्रम में हम आपको लेकर चलेंगे चतरा जिला के टंडवा प्रखंड में, जहां एनटीपीसी के द्वारा सामाजिक कार्य कर विस्थापित लोगों को लाभ पहुंचाया जा रहा है, जिसमें कंबल वितरण से लेकर जल मीनार निर्माण, रोड और बिजली की सुविधा दी जा रही है।
किसी भी क्षेत्र के विकास में वहाँ के औद्योगिक संस्थानों की भागीदारी सबसे ज़्यादा होती है। जब किसी क्षेत्र के साथ वहाँ के औद्योगिकरण की कड़ी भी जुड़ी होती है। इसी में भारत की सबसे बड़ी विद्युत उत्पादक कंपनी एनटीपीसी का नाम भी शामिल है।
जैसा कि हम जानते हैं कि एनटीपीसी टंडवा जिला चतरा में काफ़ी सामाजिक कार्य हो रहे हैं, तो किस प्रकार से यहाँ पर सामाजिक कार्य हो रहे हैं और किस प्रकार से सामाजिक दायित्व के तहत लोगों के लिए एनटीपीसी कार्य कर रहा है, इस पर आज हम बातचीत कर रहे हैं। और बातचीत के लिए आज हमारे साथ हैं श्री असीम कुमार गोस्वामी जी, जो कि यहाँ के कार्यकारी निदेशक हैं। इनसे हम बातचीत करते हैं और जानते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर सामाजिक कार्य ग्रामीणों के लिए हो रहा है। आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि एनटीपीसी सामाजिक दायित्व के तहत काफ़ी कार्य कर रहे हैं, कौन-कौन से कार्य हो रहे हैं?
सर्वप्रथम सामाजिक कार्य का मीनिंग यही है कि ये जो सोशल ऑब्लिगेशंस नहीं है, ये आज एनटीपीसी ने जिस भूमि पे ज़मीन लिया है जिन लोगों का, उनके साथ आज हम खड़े होके ये चाहते हैं कि वो भी अपनी ज़िंदगी में एक ऐसे महाम पे पहुँचे कि कल हमारे, हमको गर्व हो कि उन्होंने ये जो आज इस मौके पे वो जो भी कार्य किया। देखिए, सामाजिक कार्य के तहत आपने देखा होगा गांव-गांव में पहले तो रस, रोड का निर्माण किया गया है। स्कूल आपने देखा होगा, एक डीएवी स्कूल, इतनी अच्छी स्कूल 50-60 किलोमीटर में ऐसा कोई आपके पास स्कूल नहीं होगा। और उस स्कूल के तहत आज सारे हमारे पीएपी के बच्चे पढ़ रहे हैं। एनटीपीसी का एक बच्चा भी अभी तक उसी में नहीं है। उसकी फीस हमने सेम रखा है। और मैंने पहले भी कहा था, आज उस आ, में पढ़ते हुए जो विद्यार्थी ए अव्वल बन के ऐसा इंजीनियर बने और आज मेरी इस कुर्सी पे बैठे, उसी दिन मुझे सबसे खुशी मिलेगी, सुख मिलेगा। इसके अलावा भी वोमेन एम्पावरमेंट का आप लोगों ने देखा होगा, गांव-गांव में कितनी हमारी जो लेडीज़ क्लब है, मंजरी गोस्वामी जी के साथ बाकी जो लेडीज़ लोग मिलके आज इस अंचल में जहाँ पे मैंने ऑलवेज कहा है कि लड़कियाँ जिस अंचल पे आगे आएंगी उनका सबसे अच्छा ग्रोथ और डेवलपमेंट और उस अंचल का नाम भी बहुत अच्छा होगा। उसी कार्य के तहत आप लोगों ने देखा, आज देखा है आप लोगों ने कि मुर्गी पालन का इन लोगों ने एक सेल्फ एम्पावरमेंट एक ग्रुप हम लोगों ने ट्रेनिंग के साथ शुरू किया है। मशरूम की ट्रेनिंग ऑलरेडी दी जा रही है। इसके अलावा हम लोगों का जैसे कोई लेडीज़ टेलरिंग का, उसके बाद जैसे अचार बनाना, पा, पापड़, इस सब को बेचना, मार्केट देना इन लोगों को। कोई भी चीज़ काम करने के पहले सबसे इम्पोर्टेंट है जो मैं अपनी मैडम से भी बात करता रहता हूँ कि लेडीज़ को सेल्फ सस्टेनिंग होना चाहिए। नहीं तो आज हम हैं यहाँ पे, जैसे पहले भी हुआ है, मैं जहाँ जहाँ काम किया हूँ वहाँ पे मैंने काम करके आ गया हूँ।
भारत के विकास को सशक्त बनाते हुए विश्व का सबसे बड़ा एवं बेहतर विद्युत उत्पादक होने के साथ ही विविध ऊर्जा स्रोतों को नवीनात्मक एवं पर्यावरणात्मक अनुकूलता के साथ जोड़ते हुए और समाज को सहयोग प्रतिस्पर्धात्मक मूल्यों पर विश्वसनीय विद्युत संबंधी उत्पादों एवं सेवाओं का विकास करना एवं उपलब्ध कराना दोनों ही एनटीपीसी का मुख्य उद्देश्य है।
आ, मेरा नाम सुहेल खान है और मैं गरिलोंग गांव का as a think tank member काम देख रहा हूँ। तो इस एनटीपीसी परियोजना में एक ये बड़ी अच्छी बात है कि हम लोग हमारे अपने परियोजना को लाने के साथ साथ में कैसे गांव का उत्थान कर सकें, इसके लिए हम लोग पूरी तरह समर्पित हैं। और इसी के लिए ईडी साहब का ये जो एक ब्रेन चाइल्ड है हमारे, उसमें हम चार लोग पूरी तरीके से गांव में समर्पित रहते हैं कि हम लोगों से कांटेक्ट बना के रखें, उनके दुख दर्द को महसूस कर सकें और वो फीलिंग और उनकी बात को ला के अपने मैनेजमेंट तक रख सकें। तो ये हमारा एक थिंक टैंक ग्रुप का मेन काम ही रहता है कि हम लोगों के संपर्क में बराबर जुड़े रहें, उनकी बातचीत, उनके दुख दर्द को हम उस लाएँ, अपने मैनेजमेंट के सामने रखें और जो निष्पादन हम कर सकते हैं अपनी तरफ से वो हम लोग करें। ये हमारा मेन फोकस रहता है। और इसमें जो संतुष्टि हमारी अपनी है वो एक अपनी तरीके से एक अलग फीलिंग होती है। जब हम किसी को कुछ सुख पहुंचा पाते हैं तो एक अलग अपनी खुशी होती है, एक अपना संतुष्टि अलग से मिलती है और साथ साथ में हमारी ऑर्गेनाइजेशन भी इससे ग्रो करती है। तो यही हमारा बेसिक लक्ष्य है।
नॉर्थ कनपुरा के तरफ तक थिंक टैंक एक ग्रुप ऑफ मेंबर है जो हमारे रिस्पेक्टेड ईडी सर का ग्रेट इनिशिएटिव है। इसके अंतर्गत हम सामाजिक दायित्व को पूरा करते हैं और गांव में जाके गांव के बीच में क्या काम जो ज़रूरत से ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरी है उसको हम लोग सबसे पहले करने का कोशिश करते हैं। और ये हमारा एनटीपीसी और एक पर्सनल दायित्व भी है कि हम लोगों के काम को और हमारा जो कर्तव्य है प्लांट का भी और गांव के प्रति उसको हम पूरा करते हैं।
अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए एनटीपीसी हमारे राज्य के चतरा जिले के टंडवा गांव की सूरत बदलने का काम कर रही है। इस गांव के विस्थापितों के लिए सामुदायिक विकास के साथ साथ समुचित विकास का काम कर रही है।
मेरा नाम फ़ातिमा ख़ान है। मैं वसुंधरा लेडीज़ क्लब की वेलफेयर सेक्रेटरी हूँ और यहाँ टंडवा में मेरे हस्बैंड जो है डीजीएम लेवल पे एनटीपीसी में काम करते हैं।
आप हमें ये बताइए कि वसुंधरा महिला सखी जो है मंडल है, उसमें जो कार्य हो रहे हैं महिलाओं के हित में, वो कौन कौन से कार्य हैं और चूँकि आप सेक्रेटरी हैं तो इस हिसाब से आप किन किन बातों का ध्यान रखते हैं?
मैं इन जिन चीज़ों का ध्यान रखती हूँ कि जितनी भी बेस लेवल पे, स्पेशली जो बेस लेवल है लेडीज़ का, वो इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि अपनी जितनी भी हमारी लेडीज़ हैं वो उठ के अपने सेल्फ डिपेंडेंट होके आगे आ सकें। अगर उनका बेस ही नहीं बन पाएगा तो ये कुछ भी कर लें, ये आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो मेरा सबसे मेन कंसर्न यही रहता है कि सबसे ग्राउंड लेवल पे, the root level should be strong enough कि आगे आके हमारी लेडीज़ खुद से कुछ कर सकें, इनको सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़े, उनका रूट इतना स्ट्रांग होना चाहिए। तो that is my main concern as a welfare secretary of this club.
आप जो है आने वाले समय में कौन किन किन योजनाओं पर कार्य कर रही हैं और किस प्रकार से ग्रामीण महिलाओं को आप आर्थिक रूप से मदद पहुंचाएंगे?
जितनी भी हमारी लेडीज़ हैं और जो हम लोग आगे अगेन जैसे फिशरी हो गया है, हमारा हनी बी का पालन का जो हो गया है ट्रेनिंग का, तो इन सारी चीज़ों को हम लोग आगे लेके आना चाहते हैं। और जितनी भी लेडीज़ हैं, मेरा मेन कंसर्न इसी रह, इस पे ये रहेगा कि जिन लेडीज़ को ऑलरेडी ट्रेनिंग मिल चुकी है उन लोग के अलग हटा के जो नई लेडीज़ हैं हम उन ले, नई लेडीज़ को लेके आएंगे। और जितनी भी ट्रेनिंग्स करेंगे उन सब में हमेशा नई लेडीज़ ही होंगी, ऑल न्यू न्यू लेडीज़, ताकि हर गांव को हम हर तरीके से टच कर सकें।
पुनर्स्थापन एवं पुनर्वास के क्षेत्र में काम करते हुए एनटीपीसी की सामुदायिक विकास की पहल मुख्य रूप से शिक्षा, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, क्षमता निर्माण एवं महिला सशक्तिकरण, सामाजिक आधारभूत सुविधा का विकास, सहायता देने के क्षेत्र में अधिक ध्यान देना है।
अक्षय भट्ट पांडे, मुखिया ग्राम पंचायत राहम, मैं इसी गांव का रहने वाला हूं, राहम का ही। और 6 मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को जब एनटीपीसी का माननीय तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री अटल स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा इसका उद्घाटन शिलान्यास किया गया था, उसी टाइम से इस क्षेत्र की जनता को उम्मीद थी कि एनटीपीसी के आने से क्षेत्र का सर्वांगीण विकास होगा और सामुदायिक विकास के तहत हमारा क्षेत्र कब काफ़ी आगे जाएगा, देश को ऊर्जा मिलेगी और हमारा क्षेत्र विकसित होगा। उस कड़ी में एनटीपीसी खरा उतर रहा है। एनटीपीसी के द्वारा हमारे जितने भी सामुदायिक कार्य हैं, जैसे सड़क का कार्य हो, पक्कीकरण का कार्य हो, पेवर ब्लॉक रोड का काम हो, पीसीसी का निर्माण हो या पेयजल की व्यवस्थाएं हो। पेयजल की व्यवस्था में मेरे यहाँ पाँच जल मीनार चार हज़ार लीटर, दो तीन जल मीनार हमारे यहाँ दस हज़ार लीटर और एक साठ हज़ार लीटर का लगाया गया है, जिससे लोगों को काफ़ी सही हो रहा है।
सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे। हाँ,
मेरा नाम रूबी देवी है और गांव की सक्रिय महिला हूँ।
आप
और जहाँ तक है कि अभी तक एनटीपीसी महिलाओं के लिए बहुत सारा ऐसा काम कर कर रही हैं और कर चुकी भी हैं, जो हम लोग को आगे बढ़ाने में बहुत ही फ़ायदेमंद रहा है। जैसे हमारे मुखिया जी भी हैं अक्षयवर पांडे जी, वो भी हमारा पूरा फुल सपोर्ट करते हैं। नहीं तो पहले महिला लोग यहाँ बाहर से घर से बाहर नहीं निकल पाती थी और उनको पता भी नहीं था कि ग्राम सभा, आम सभा ये सब क्या होता है। लेकिन ये अक्षयवर पांडे जी के चलते आज सभी महिला जानती हैं कि आम सभा में बैठना है, ग्राम सभा में बैठना है और अधिकतर कोई भी काम होता है तो हम लोग को महिला समूह को जानकारी देते हैं कि ये चीज़ आज एनटीपीसी में प्रशिक्षित किया जाएगा, प्रशिक्षण मिलेगा, आप लोग जाइए और वहाँ ये चीज़ लीजिए, आप लोग को आगे बढ़ने में सहायता मिलेगी।
किस प्रकार का प्रशिक्षण दिया जा रहा है एनटीपीसी के द्वारा?
एनटीपीसी से पहले मशरूम का प्रशिक्षण दिया गया था, फिर मुर्गी पालन का इसका प्रशिक्षण दिया गया, फिर अभी पापड़ वगैरह बनाना है, ये सब चीज़ का सिलाई का प्रशिक्षण भी दिया गया है। मैंने हर तरह से वो सारी चीज़ें जो महिला लोग के लिए ज़रूरी है वो सब चीज़ का प्रशिक्षण दिया गया है।
और ये सा, सामुदायिक भवन भी एक दिया गया है।
हाँ, ये महिला आपका महिला सशक्तिकरण पहल जो हुई है, ये हम लोग को एनटीपीसी की तरफ से ही मुहैया कराया गया है। जो महिला लोग अपना बैठ कर के, जैसे हम लोग वीओ समूह चलाते हैं, एक वीओ बैठक होती है, महीना में चार बार महिला समूह का बैठक होता है। उस महिला समूह बैठक के लिए हम लोग हमेशा पंचायत भवन में जाते थे, तो कोई भी प्रोग्राम होता था तो सक्सेस नहीं हो पाता था। जैसे हम भी प्रोग्राम कर रहे और भी कुछ प्रोग्राम कर रहे तो एक बार नहीं हो पाता था। तो मुखिया जी के बात से फिर ये स्कूल खाली था, उसको एनटीपीसी के हैंड ओवर किया गया। उसके बाद यहाँ सुंदरीकरण का काम चलेगा।
अच्छा दीदी ये बताइए ज़िंदगी में कितना बदलाव हुआ है आप लोग को, पहले और अभी में क्या अंतर था?
बहुत सारा बदलाव है, बहुत सारा बदलाव है। पहले हम लोग घर से बाहर नहीं निकलते थे, फेस टू फेस आप आप जैसे बोल रहे हैं वैसे आपसे हम बात नहीं करते थे, डर लगता था कि पता नहीं क्या बोलेंगे और आपको किस बात से तकलीफ हो जाएगी। लेकिन अब है कि हम लोग खुले में बोलते हैं और ये अक्षयवट पांडे जी के चलते हम लोग ज़्यादा ही थोड़ा है कि राहम की महिला लोग बहुत बहुत चीज़ें बोलने सीख गई है।
नहीं नहीं ये तो हो गया जो आप घर से निकल पा रही हैं, लोगों से बात कर पा रही हैं, ज़िंदगी की बदलाव हम बोल रहे हैं।
अब जीवन में क्या परिवर्तन आया? पहले आप लोगों की जो दशा थी, आर्थिक दशा, रहन सहन, वो सब में क्या बदलाव आया?
हम्म। बहुत सारा अंतर है। जैसे हम लोग अब घर से बाहर निकलते हैं तो दो पैसा बचाना है, दो पैसा कैसे जमा करना है, इसके बारे में जानकारी हो रहा। और एनटीपीसी जो प्रशिक्षण दे रहे हैं उससे भी दिमाग भी खुल गया कि ये चीज़ करें, ये काम, ये प्रशिक्षण लेकर के हम लोग को कैसे आगे आजीविका बढ़ाना है, उसके बारे में भी हो गया। उसके बाद जैसल हम लोग का सपोर्ट कर रही है, जैसे
आजीविका आजीविका के लिए क्या क्या कर रही हैं?
आजीविका के लिए साप्ताहिक बैठक कर रहे हैं, साप्ताहिक बचत कर रहे हैं, सारा चीज़ किस तरह से बचत करना, किस तरह ऋण लेना देना है।
ये आजीविका नहीं।
अपनी नीति के अनुसार एनटीपीसी मुद्दों का निवारण इस उद्देश्य के साथ करती है, वे कम से कम अपने पूर्व जीवन स्तर, अर्जन क्षमता तथा उत्पादन स्तरों को हासिल कर सके। नीति के अनुसार सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण का संचालन एवं व्यावसायिक अभिकरण द्वारा किया जाता है।
मैं डॉक्टर एस एस प्रसाद, मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी, एनटीपीसी परियोजना नॉर्थ करणपुरा में कार्यरत हूँ। हम लोग जैसा कि आप जानते हैं कि एनटीपीसी कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत काफ़ी सारी गांव और अपने एनटीपीसी के छः गांव के प्रभावित लोगों के लिए बहुत सारा के कार्यक्रम चलाते हैं। उसमें हमारे मेडिकल से संबंधित से मेडिकल मोबाइल यूनिट है, जो एनटीपीसी के चारों तरफ छः इम्पोर्टेंट गांव में हमारे जो है सो कैंप लगाते हैं और हम लोग महीने में 22 दिन जो है सो ये सेवा देते हैं। इसमें हम लोग मरीजों का परी, परीक्षण करते हैं, उनसे संबंधित जो है सो उनको दवा दी जाती है, ज़रूरत पड़ने पर रूटीन ब्लड टेस्ट जैसे हीमोग्लोबिन, मलेरिया का टेस्ट, ब्लड शुगर का टेस्ट करते हैं। इवन चेस्ट पेन के परिस्थिति में हमारे पास ईसीजी की सुविधा है और ज़्यादा सीरियस मरीज होने पर हम इसी वाहन से अपने एनटीपीसी परमानेंट हॉस्पिटल में पेशेंट को शिफ्ट करते हैं। वहाँ पे हम लोग जो है सो उस मरीज का आगे की जो है सो चिकित्सा करते हैं। ये जो मेडिकल मोबाइल यूनिट है, ये आज हम लोग जो है सो नई पारम में आए हुए हैं। इसके अलावा हम लोग टंडवा, दुंदुआ, राहम, कामदा में भी हम लोग इसी तरह जो है सो कैंप लगाते हैं। और संध्याकालीन में परियोजना के निकट में ही हमारे लेबर्स कॉलोनी है, वहाँ पे भी ये मेडिकल मोबाइल यूनिट की सुविधा है कि हमारे जो परियोजना में जो भी वर्कर लोग काम कर रहे हैं, जिनकी संख्या करीब तीन हज़ार से ज़्यादा है, उन लोगों को भी शाम में हम लोग अपनी चिकित्सा देते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मेडिकल मोबाइल यूनिट हमारे एनटीपीसी और परियोजना से प्रभावित सारे गांव के लोगों के लिए एक वरदान स्वरूप है।
बसोया देवी लयपारम।
गांव का नाम? आप ये बताइए कि ये जो चलन चिकित्सा वाहन है उससे आप लोग को क्या फ़ायदा हो रहा है?
बहुत फ़ायदा।
क्या क्या फ़ायदा होता है?
जहिना दवा यहाँ से चलत है से चलते जहिना से गाड़ी आवत है तहिना से। एन टी पी सी के हाँ।
एनटीपीसी के द्वारा वो वही दिया है ना?
हाँ वही दिया है।
इसमें जो भी हम जो दवा देते हैं वो सीजनल बीमारी से लेकर करके ब्लड प्रेशर, शुगर की भी दवाई देती है और इसके लिए किसी तरह का कोई शुल्क नहीं है। हम दवा भी फ्री देते हैं, ज़रूरत पड़ने पर रूटीन टेस्ट जैसा कि मैंने आपको बताया, हीमोग्लोबिन, ब्लड यूरिया, शुगर, ये सब का टेस्ट करते हैं। इवन चेस्ट पेन के परिस्थिति में हमारे पास एक छोटा ईसीजी का मशीन है, उससे भी हम उसको टेस्ट करते हैं। सारी सुविधाएं निःशुल्क है और ज़रूरत पड़ने पर फिर हम उससे अपने परमानेंट हॉस्पिटल में पेशेंट को ट्रांसफ़र करते हैं।
मेरा नाम टी के पात्र है, मैं A G M R N R हूँ। हम लोग गांव में मुख्य रूप से इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करते हैं, हेल्थ मिनी बहुत सारा सेक्टर में काम करते हैं। इसमें से मेन इन लोग का एक डिमांड था, बहुत अंधेरा रहता है गांव में, तो बहुत हम लोग छः सौ बारह सोलह लाइट हम पूरा गांव सब जगह दिए हैं और सभी चल रहा है। इसके अलावा हर एक गांव में एक एक हाई मास्ट लाइट भी दिया है, जिसको पूरा ज़्यादा एरिया रोशनी होता है।
पदधारकों के साथ पर्याप्त परामर्श के पश्चात पुनर्स्थापन एवं पुनर्वास योजना का निरूपण किया जाता है। योजना में पुनर्वास, पुनरुद्धार तथा सामुदायिक विकास मुद्दों के लिए उपाय शामिल होते हैं।
मेरा नाम हुआ सविता देवी, घर हुआ ग्राम गाड़ी रहो, थाना पोस्ट टंडवा, जिला चतरा, राज्य झारखंड। और मेरा शंभू के नाम है सरस्वती आजीविका सखी मंडल का मैं सचिव हूँ। और हमारा ग्राम संगठन के नाम है टंडवा आजीविका सक, टंडवा आजीविका महिला ग्राम संगठन का मैं इसे सदस्य हूँ।
ठीक है, आप ये हमें बताइए कि आप जो है मुर्गी पालन की है, ये मुर्गी पालन आपको एनटीपीसी के द्वारा दिया गया है?
और जी सर एनटीपीसी तरफ़ से मिला है मुर्गी पालन करने के लिए और बढ़ाने के लिए दाना चारा सब चीज़ मिला है, खाने पीने को सब चीज़ सुविधा दिए हैं एनटीपीसी।
इस इससे पहले आपकी आर्थिक स्थिति कैसे थी जब मुर्गी पालन आप नहीं कर रही थी तो?
कमज़ोर तो थी और कमज़ोर अभी पर हैं, लेकिन बढ़ाएँगे और बढ़िया से पालन करेंगे तो बढ़ेंगे आगे और बढ़ाएँगे।
आप खुश हैं कि आपके गांव में एनटीपीसी काफ़ी काम कर रही है?
जी सर, खुश है।
खुश हैं। अभी आप मुर्गी पालन कर रही हैं, मुर्गी पालन से कितना आय हो जाता है?
बहुत। अभी पहली बार अभी कर रहे हैं सर, बढ़ाएँगे और देखेंगे तब न।
मैं मिसेस मंजरी गोस्वामी, हमारा महिला मंडल है, वसुंधरा महिला समिति की अध्यक्षा हूँ। एनटीपीसी के तरफ से हम लोग ये गांव में काम करने के लिए आए हुए हैं और महिलाओं को प्रशिक्षण दिया गया है मुर्गी पालन का। सात दिन का इनका पहले मुर्गी पालन का प्रशिक्षण हुआ है, फिर आगे हम उन लोगों को सब कुछ सिखाए भी है, दवाइयाँ, ग्रेन्स और उनको कैसे सही ढंग से पालन किया जा सकता है ताकि इन महिलाओं को एक आजीविका मिल सके, ताकि ये आगे कुछ अपने पे सेल्फ सफिशिएंट ये लोग बन पाए। तो हम लोगों की यही कोशिश रहेगी कि ये काफ़ी ये मुर्गी पालन वाला काम हमारे जो महिला सशक्तिकरण का पहल है ये, इसमें ये लोग आगे आए और बढ़ चढ़ के हिस्सा लें।
इसके अलावा और किन किन चीज़ों में आप लोग कार्य कर रही हैं और किस प्रकार से ग्रामीण महिलाओं की जीविका को उठा रही हैं?
पहले ऐसा ट्रेनिंग दिया गया था मशरूम के लिए, जिसके लिए भी ऐसे गांव में जाके सिलेक्टेड महिलाओं को लिया गया था और उनको प्रशिक्षण दिया गया था। उनका भी काम अभी चल रहा है और आगे हम लोगों ने सोच के रखा है एक पापड़ वड़ी का एक पापड़ वड़ी या अगरबत्ती ऐसे संस्थान, ऐसे कार्यक्रम को भी आगे लेने के लिए सोचे हैं और शहद का, मधुमक्खी पालन का एक सोचा हुआ है। और थोड़ा आगे और टाइम निकलेगा तो हम लोग फ़िश फार्मिंग के लिए भी सोच के रखे हैं कि मछली पालन का उद्योग भी हम लोग करवाएंगे, जो कि इस एरिया में काफ़ी इसका काफ़ी एक्चुअली यूज़ होता है, नॉन वेज फूड जो भी है इसका काफ़ी यूज़ होता है। तो ये हमें लगता है कि ये काफ़ी सक्सेसफुल रहेगा लेडीज़ के लिए।
अगर हम सशक्त सशक्तिकरण की बात करें तो जब आप गांव में घूमते हैं, महिलाओं से मिलते हैं, कितनी जागरूकता आई है महिलाओं में?
महिलाओं में अभी तो मैं कह सकती हूँ हाँ जागरूकता आई है, लेकिन और आगे जागरूकता की ज़रूरत है, जिसके लिए एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। हर एक महिलाओं को मतलब घर के लेडी अगर घर के महिला एजुकेटेड है तो ही आगे पूरा परिवार भी एजुकेटेड होगा।
तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि महिलाओं को हम प्रोत्साहित करें। अभी तो कोविड के लिए कम से कम एक साल कम से कम बर्बाद गया सभी का, ताकि बच्चे स्कूल जाए, स्कूल को सीरियसली ले, ये एजुकेशन को अपने सीरियसली लेना बहुत ज़रूरी है। उसके साथ ही आगे जागरूकता आती जाएगी।
मेरा नाम शंकर प्रसाद चौरसिया हुआ। इस पंचायत का मैं मुखिया हूँ और मुखिया होने के नाते और एनटीपीसी से लगाव मेरा चौदह साल से बना हुआ है। लेकिन महिला का सशक्तिकरण हुआ तो हमने देखा कि महिला का स्थिति हमारे पंचायत में बहुत कमज़ोर है। हमने जाके एनटीपीसी जाके वहाँ से लोगों से बात किया कि हमारे यहाँ महिला का कुछ काम किया जाए जिससे महिला का उत्थान हो। तो एडी साहब और एडी साहब का जो मेम साहब बोली कि हम आपके यहाँ आएँगे। पंचायत में इसका मैं बैठक रखा और पंचायत में जब बैठक रखा तो बहुत महिलाएँ जमा हुआ। तो बोला गया कि आप क्या कर सकते हैं, तो लोग कोई लोग बोला कि हम मछली पालन करेंगे, कोई महिला ने बोला कि हम बकरी पालन करेंगे, कोई महिला बोला कि हम मुर्गी पालन करेंगे, और कोई महिला बोला कि जो पढ़ी लिखी है हमको यदि वैसा स्कूल दिया जाए तो इसमें दस बीस बच्चा पढ़ा के हमारा बच्चे का भी शिक्षित करे और हमारा भी रोज़गार चले। तो हमको लगता है कि एनटीपीसी के आने से इस क्षेत्र का विकास हुआ है, गांव का विकास हुआ है और पंचायत का भी विकास हुआ है। और हमको लगता है कि आगे जो एडी साहब आए हैं और उनकी जो धर्म पत्नी मेम साहब आई है, हमको लगता है कि ये गरीब के महिलाओं के पीछे और गरीब के उत्थान के लिए आगे आने का कोशिश ही कदम से कदम मिला के ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि हाँ महिलाओं का परिश्रम दे के हम रोजगार से जोड़ा जाए।
अपने सामाजिक उद्देश्य के अनुरूप कंपनी ने पीएपी के प्रभावी पुनर्वास तथा पुनरुद्धार पर संकेंद्रण किया है तथा इसके आसपास सामुदायिक विकास निर्माण कार्यों में भी संकेंद्रण किया है।
आ, मेरा नाम हुआ डॉक्टर अरविंद जी सहाय। मैं वनांचल महाविद्यालय का प्राचार्य हूँ और ये महाविद्यालय 1985 में यहाँ टंडवा के स्थानीय ग्रामीणों के द्वारा और एक दो प्रशासनिक पदाधिकारी जो उस समय थे उनके सहयोग से ये महाविद्यालय स्थापित हुई और महाविद्यालय प्रारंभ काल से ही रांची विश्वविद्यालय से संबंधित था। उसके बाद कालांतर में महाविद्यालय विनोबा भावे विश्वविद्यालय से अस्थायी संबंधन प्राप्त है और महाविद्यालय में दो संकाय की पढ़ाई होती है, कला और वाणिज्य की।
सर, हम आपसे खाली जानना चाहेंगे कि एनटीपीसी का इसमें क्या योगदान है?
हाँ, जब एनटीपीसी यहाँ पर आई उन्नीस सौ, उसके बाद इन लोगों ने बहुत प्रयास किया हम लोगों के लिए कि ऐसे बिल्डिंग देंगे, ये देंगे, तो अंततः ये भवन हम लोगों को पिछले साल बन के मिली है और यहाँ पर पात्रा साहब हैं, उन्होंने और संतोष जी यहाँ के एनटीपीसी के पदाधिकारी लोग हैं, इन लोगों ने बहुत सहयोग किया तो फिर हम लोग कॉलेज में शिफ्ट किए हैं। और कुछ बाध्यता है, इतनी बड़ी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अंडरटेकिंग है तो इन लोगों का कमिटमेंट जितना है तो उसमें ऐसा है कि they are ready to fulfil it, लेकिन कुछ बाध्यता है गवर्नमेंट ऑफ, हाँ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अपना रूल्स एंड रेगुलेशंस एंड बहुत तरह की बातें होती हैं, लेकिन they are very much positive to the college and they are doing for the welfare of the college.
वो धीरे धीरे पूर्ण पूर्ण किया जाएगा।
प्रतिदिन हमारी बातचीत होती है, दे आर हेल्पिंग अस, थोड़ा लेट होता है।
मतलब छात्र छात्र छात्राओं का काफ़ी
और छा, अभी छात्र छात्रा तो पिछले एक साल से कोविड के चलते तो परेशानी है, छात्र छात्र आ नहीं रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं। And as a principal of the college हमको तो आना ही है, देखना है, सारी व्यवस्था हम देखते हैं। और अभी एक हमारे जो सेक्रेटरी हैं श्री अक्षयवट पांडे जी और हमारे स्थानीय विधायक महोदय और हम लोग मिल करके और एनटीपीसी प्रबंधन से हम लोगों ने बात की है, तो उसमें है कि साइंस फैकल्टी के लिए हम लोग यहाँ शुरू कर रहे हैं ताकि बच्चों को फ़ायदा हो। और अंततः ये कॉलेज तो हाँ एनटीपीसी का ही है, एनटीपीसी को ही देखना है और एनटीपीसी इसको देखेगी ही।
पानी, बिजली और प्राथमिकता के हिसाब से एडुकेशन और क्या कहते हैं अच्छा मिनिमम भोजन, ये एक और स्वच्छ रहना, ये हमारी प्राथमिकता है, जिसके लिए आज हमारे आपके चीफ मिनिस्टर साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब, सब लोग इसी कार्य में लगे हैं। और इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि एनटीपीसी के जो हायर मैनेजमेंट है, जो हमारे सीएमडी साहब हैं गुरदीप सिंह जी, हमारे डीएचआर है पटेल साहब, सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, उन्होंने और हमारे जो आरईडी साहब हैं हमारे आसित मुखर्जी साहब, उन्होंने मुझे पूरा छूट दिया हुआ है कि गोस्वामी जी अगर मैं आज कुछ करना चाहता हूँ हमारे देश के लिए या सोशल ऑब्लिगेशन के नाम पे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। इसीलिए हम लोगों ने क्या किया था, पेयजल के लिए भी हमने ये कहा कि पानी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, उसके लिए हमने कहा कि सोलर पावर देते हैं ताकि लोगों को उसको पैसा भी ज़रूरत नहीं है देना, तो वो सोलर से पानी आता है, लोगों को दिया जाता है। प्लस एक अभी गवर्नमेंट इधर झारखंड गवर्नमेंट ने भी एक स्टार्ट किया है पेयजल का एक पूरा टोटल डेडिकेटेड एक पाइपलाइन बिछाने की बात हुई है। तो हमारे हमारे लोगों को हमने ये कहा कि वो आउटसाइड वाला जो पाइपलाइन जो बन रहा है उससे हम लोग टैपिंग लेके हमारा अपना गांव में जो नेटवर्क है वो हम लोग बनाएं।
तो आज के कार्यक्रम में दिखाया हमने कि किस तरह से एनटीपीसी के द्वारा सामाजिक कार्य कर विस्थापित लोगों को लाभ पहुंचाया जा रहा है, जिससे उनका जनजीवन सुचारू रूप से चल सके। तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।